डीयू के अंदर हर साल CUET के थ्रू सबसे ज्यादा रजिस्ट्रेशन होती हैं। लगभग ढाई लाख के आसपास स्टूडेंट के सीएसएस के पोर्टल रजिस्ट्रेशन करते हैं और कम से कम भी पांच से सात लाख स्टूडेंट CUET के Application form के अंदर डीयू का नाम मेंशन करते हैं। लेकिन आखिर ऐसा क्या रीजन है जो डीयू में इतने सारे रजिस्ट्रेशन आते हैं? तो आज हम बात करेंगे इसके Admission Process के बारे में, कोर्सेज के बारे में, Eligibility Criteria, Fees structure and placements, overall सारे डिटेल्स आप लोगों को Delhi University के बारे में आज मिलने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी स्टार्ट कर देते हैं हमारा वीडियो। और अगर इस साल आप CUET एग्जाम दे रहे हैं या फिर आप Delhi University के बारे में और भी जानकारी चाहते हैं तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप लोगों को ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहे। तो चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके सबसे पहले Admission Process के बारे में। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक ओवरऑल Admission Process के बारे में बात कर लेते हैं जो सबसे ज्यादा कंपलसरी है। कंपलसरी क्या है? आपको CUET का Application form फिल करना है, वहां पे आपको डीयू का नाम डालना है। डीयू का नाम डालने के बाद आपको पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के अंदर एंट्रेंस एग्जाम देना है, डोमेन्स के अंदर। एंट्रेंस एग्जाम के बाद आपको सीएसएस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना है, जो कि होता है इनका कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम, यानी कि मात्र CUET का एग्जाम देने से ही आप लोगों का काम नहीं चलने वाला, आपको सीएसएस पोर्टल पे भी जाके रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पे आप लोगों को यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के लिए आप जैसे अप्लाई करते हैं आपको अपने कॉलेजेस एंड कोर्सेज का सिलेक्शन करना होगा, क्योंकि डीयू के अंदर सिर्फ एक कॉलेज नहीं है, more than seventy colleges are there. तो आपके पास उतने ही कॉलेजेस उतने ही कोर्सेज का कॉम्बिनेशन बन जाता है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए, और इस वजह से स्टूडेंट यहाँ पे भर भर के एडमिशन के अप्लाई करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो आप लोगों का एक इंफ्रास्ट्रक्चर कैंपस का मिलता है, एक फेस्ट जो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है, और साथ में कैंपस के अंदर बनी हुई सोसाइटीज जो आप लोगों को एक एक्सपोजर देती है, और इंडिया के बड़े बड़े alumni, politicians, even film actors यहाँ से जो है पढ़ के निकले हुए हैं। तो ये जो एक फैक्टर है Delhi University का प्लेसमेंट्स को लेके, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को लेके, और ये जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इसकी वजह से यहाँ पे भर भर के हर साल एप्लीकेशंस देखने को मिलती है। चलिए अब समझते हैं सबसे पहले सीएसएस के फेज वन को, जहां पे आप लोगों ने जैसे ही आपने अपना एंट्रेंस एग्जाम दिया CUET का, आपको फेज वन में जाकर रजिस्ट्रेशन करनी होगी, जहां पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स डालनी है, अकेडमिक डिटेल्स डालनी है, क्लास ट्वेल्थ के अपने स्कोर्स डालने होते हैं। क्लास ट्वेल्थ का स्कोर जो है कंसिडरेशन करा जाता है for your tie up rule, जैसे कि किसी स्टूडेंट को सेम कॉलेज के अंदर सेम सीट मिल रही है, दोनों का CUET का स्कोर सेम है, तो वहाँ पे क्लास ट्वेल्थ के स्कोर के बेसिस पे दोनों को डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। ईसीए एंड स्पोर्ट्स सेक्शन के अंदर आपको अपनी इन्फॉर्मेशन डालनी होती है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट आप लोगों को यहाँ पे अपलोड करनी होती है, प्रीव्यू करना है फॉर्म, मेक श्योर कि आप फॉर्म को अच्छे से प्रीव्यू कर लें फिल करने के बाद, ताकि आप लोगों को लास्ट में करेक्शन के लिए जो है परेशान ना होना पड़े, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो करेक्शन नहीं कर पाते उनका एडमिशन टोटली रिजेक्ट हो जाता है। फी पेमेंट करेंगे, फी पेमेंट कितनी करनी होती है, यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज लगते हैं अनरिजर्व कैटेगरी स्टूडेंट्स के लिए, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर और ईडब्ल्यूएस के लिए, S C S T PWBD category के लिए हंड्रेड रुपीज यहाँ पे जो है आप लोगों का सीएसएस के पोर्टल पे Fees लगती है। तो ये हो गया आप लोगों का सीएसएस के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस। रिजर्वेशन पॉलिसी समझ लेते हैं डीयू के अंदर क्या है। यहाँ पे सेंट्रल यूनिवर्सिटी है और जो ओवरऑल यूजीसी के थ्रू दी गई रिजर्वेशन पॉलिसी जो कि इंडिया की सभी यूनिवर्सिटी फॉलो करती है, वही यहाँ पे स्टैंडर्ड रखी गई है, यानी कि 50% तो आप लोगों की जनरल कैटेगरी के लिए सीट्स होती है, 50% के अंदर बाकी रिजर्व कैटेगरीज की जो है सीट्स डिस्ट्रीब्यूटेड होती है। जैसे कि 27% is for OBC, SC के लिए 15% है, एसटी के लिए 7.5 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 10% सीट्स यहाँ पे देखी जाती है। इसके अलावा डीयू के अंदर सुपर न्यूमरी सीट्स भी होती है, यानी कि जो कोटा दिया जाता है यूनिवर्सिटी के अंदर उसके अंदर में भी कुछ सीटें जो है delhi university स्टूडेंट्स को ऑफर करता है। अब बात करेंगे यहाँ पे एडमिशन के लिए जो आप यूजी प्रोग्राम्स में अप्लाई करेंगे तो टोटल 79 कोर्सेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर बीए प्रोग्राम के कॉम्बिनेशन ही 183 है। यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा बीए यानी कि ह्यूमैनिटीज स्टूडेंट्स के लिए 183 कॉम्बिनेशन दिए गए हैं बीए प्रोग्राम के अंदर। कॉलेज डिपार्टमेंट्स के बारे में बात करें तो 69 डिपार्टमेंट्स है यूनिवर्सिटी के अंदर, 71,000 टोटल जो है यूजी कोर्सेज के लिए सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। कोर्सेज में आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे BSc courses, BVoc, BCom, BBA, BA, BMS, BFA and BLEd. UG courses के बारे में हम बात कर रहे हैं। साथ में आप लोगों को यहाँ पे बीटेक कोर्स भी देखने को मिलेगा, जिसके लिए आप लोग जेईई मेंस के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। और डीयू का एक खुद का बीटेक कोर्स भी है जो है मैथमेटिकल इनोवेशन के अंदर, वहां पे आप CUET के स्कोर के बेसिस पे अप्लाई करेंगे। Then इसके बाद आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है बीए एलएलबी करने का, 5 ईयर का इंटीग्रेटेड लॉ भी अब डीयू ने इंट्रोड्यूस कर दिया, जिसके अंदर आप जेईई मेंस के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। डीयू के अंदर आप लोगों को टेक्निकल कोर्सेज बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, ये कहीं ना कहीं लैक करता है delhi university इसके अंदर जो आज की डेट में रिक्वायर्ड है कोर्सेज, उनकी कहीं ना कहीं कमी दिखती है मेरे को डीयू के अंदर। जो हमारे पास ग्रेजुएशन है ह्यूमैनिटीज के लिए, बीकॉम प्रोग्राम हो गया, बीकॉम ऑनर्स हो गया, इनके लिए इनके पास पर्टिकुलरली बहुत सारे कॉलेजेस हैं, but for the technical department कहीं ना कहीं डीयू जो है लैक करता है। कहीं ना कहीं डीयू के पास बहुत ही कम कॉलेजेस और जो है सीट्स अवेलेबल है इन कोर्सेज के लिए। लाइक एमसीए के बारे में ही बात करूँ तो एमसीए के लिए भी बहुत ही कम सीट जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। अब नजर डाल लेते हैं कौन कौन से पर्टिकुलरली कोर्स आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों को BA Arabic, BA English, Hindi, ये लैंग्वेज कोर्सेज आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। एंड आर्ट्स ह्यूमैनिटीज कोर्सेज में अगर बात करें तो आपके पास psychology, economics, geography, history, humanities, journalism, 5 year integrated journalism भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ह्यूमैनिटीज स्टूडेंट्स के लिए काफी सारे भर भर के ऑप्शन अवेलेबल है। बात करेंगे साइंस एंड मैथमेटिक्स के लिए तो आपके पास ये सभी कोर्सेज की जो है ऑप्शन यहाँ पे आ जाती है, बट इनके अंदर क्या होता है कि कुछ कोर्सेज ऐसे होते हैं जो कि ओवर डिमांडिंग होते हैं, कुछ कोर्सेज ऐसे होते हैं जिनके अंदर स्टूडेंट्स एडमिशन भी लेना पसंद नहीं करते हैं। जैसे कि बात करें बीएससी कंप्यूटर साइंस हो गया आप लोगों का, बीएससी मैथमेटिक्स, बीएससी फिजिक्स, इन सब के अंदर तो सीट जो है भर जाती है आसानी से, लेकिन कुछ ऐसे कोर्सेज मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा जिनके अंदर स्टूडेंट्स को यहाँ पे कम जो है अट्रैक्शन देखने को मिलती है। इसके बाद आपके पास आ जाता है साइंस मैथमेटिक्स एंड टेक्नोलॉजी के अंदर ही अगेन आपके पास बीटेक का भी आपके पास ऑप्शन है, BTech in information technology and mathematical innovation. BSc courses के अंदर अगर आप बात करते हैं तो applied sciences, applied physical sciences, home science, life science, mathematical science, physical science with chemistry, तो ये आप लोगों को बीएससी प्रोग्राम के अंदर ही देखने को मिल जाएंगे। बाकी अदर कोर्सेज के बारे में बात करेंगे तो बीएलएड आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगेन आपको BCom honours, BBA, FII, BBE, BMS courses आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जो कि कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट पॉपुलर कोर्सेज देखने को यहाँ पे मिलते हैं। अगेन यहाँ पे थोड़े हमारे पास जो है बीवॉक कोर्सेज भी हैं जिसमें स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं, और बीवॉक कोर्सेज कुछ टाइम पहले ही जो है काफी पॉपुलर हुए हैं यूनिवर्सिटी के अंदर। इसके अंदर software development, retail management, IT, health care management, banking operation, vocational studies जो है आप लोगों को देखने को मिलता है। तो म्यूजिक के लिए भी आप लोगों के पास यहाँ पे पर्टिकुलरली कोर्सेज अवेलेबल है। अब हम बात करते हैं कि CUET के थ्रू आप किस तरीके से यहाँ पे एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे और कौन कौन सी चीजें आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो देखिए, ये है delhi university की ऑफिशियल वेबसाइट। मेक श्योर कि आप इस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को ही फॉलो करें अपडेट्स के लिए, क्योंकि सारी की सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहीं पे देखने को मिलेगी। इसके बाद डीयू का एक एडमिशन पोर्टल होता है CSAS के लिए, और ये है इनकी ऑनलाइन काउंसलिंग की वेबसाइट। ये काउंसलिंग की वेबसाइट है admission dot U O D dot A C dot in. Then इसके बाद आप लोगों का CSAS का जो पोर्टल होता है उसके लिए भी अलग वेबसाइट यहाँ पे रखी जाती है। अब वेबसाइट के पोर्टल पे जाने से पहले मैं आप लोगों को ये दिखाना चाहूंगा कि डीयू किस तरीके से एडमिशन जो है आप लोगों को Eligibility Criteria फिक्स करता है। तो यहाँ पे आप लोगों की जो Eligibility Criteria होता है उसके अंदर दो Eligibility Criteria होती है बेसिकली। एक होता है आप लोगों का प्रोग्राम स्पेसिफिक Eligibility Criteria, दूसरी होती है मिनिमम Eligibility Criteria. प्रोग्राम स्पेसिफिक के बारे में बात करें तो जो यूनिवर्सिटी ने डोमेन्स की रिक्वायरमेंट रखी है, यानी कि अगर आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में एडमिशन लेना है तो इन सब्जेक्ट्स का सिलेक्शन करना होगा, वो होती है आप लोगों की प्रोग्राम स्पेसिफिक Eligibility Criteria. अगर आप लोगों को समझाने की कोशिश करें थोड़ी आसान भाषा में, तो जैसे किसी स्टूडेंट को करना है यहाँ पे बीएससी ऑनर्स इन केमिस्ट्री करना है, तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी ने बोला कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या फिर अप्लाइड मैथ्स और एनी वन लैंग्वेज आपको जो है एग्जाम देना पड़ेगा CUET का। तो ये क्या हुई प्रोग्राम स्पेसिफिक Eligibility Criteria. DU में अगर आपको एडमिशन लेना है बीएससी ऑनर्स इन केमिस्ट्री, तो आपके पास पीसीएम का आपको एग्जाम देना है, साथ में आपको एक लैंग्वेज लेनी है और उस लैंग्वेज के अंदर आपको 30% जो स्कोर करना है। तो ये हुआ आप लोगों का प्रोग्राम स्पेसिफिक Eligibility Criteria, और ये हुआ आपका मिनिमम Eligibility Criteria, जिसके अंदर उन्होंने बोला कि एटलीस्ट आपके 30% जो है स्कोर होना चाहिए उस पर्टिकुलर लैंग्वेज के अंदर। साथ में आपको वही क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं जो आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े थे, और एक लैंग्वेज आपको लेना ही लेना है किसी भी कोर्स में अप्लाई करने के लिए। जनरल टेस्ट वहीं पे आपको देना होगा जहां पे इसकी डिमांड रखी जाती है, बाकी अदरवाइज जिन कोर्सेज में डिमांड नहीं रखी गई है वहां पे आपको जनरल टेस्ट देने की जरूरत नहीं है। मिनिमम क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो जहां पे यूनिवर्सिटी मेंशन कर रही है परसेंटेज, आप लोगों को वो परसेंटेज जो है जरूर देख के चलना है। अगर आप उसको इग्नोर कर रहे हैं तो आप अपना ही यहाँ पे नुकसान कर जाएंगे। यानी कि मैंने बोला कि 30% मिनिमम लैंग्वेज में आपका होना चाहिए मिनिमम Eligibility Criteria, और प्रोग्राम स्पेसिफिक ये रहने वाला है। इस तरीके से यहाँ पे डीयू ने हर एक कोर्स के लिए पर्टिकुलरली उन्होंने मेंशन करा है कि किसके लिए हमें क्या चीज यहाँ पे देनी है। जैसे कि आप लोगों को बीए प्रोग्राम करना है तो आपको एक लैंग्वेज लेनी पड़ेगी, ठीक है। लैंग्वेज के साथ आपको तीन क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट अपने सेलेक्ट करने हैं, लेकिन वो सब्जेक्ट आपके क्लास ट्वेल्थ के पढ़े हुए होने चाहिए, साथ में आपको जनरल टेस्ट भी देना होगा। तो ये क्या हुआ, प्रोग्राम स्पेसिफिक Eligibility Criteria जो आपको फुलफिल करना ही होगा। अब यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था कि डीयू ने ये बोला हुआ है कि क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट ही आपको सिलेक्ट करने हैं, उसके लिए पर्टिकुलरली यहाँ पे एक लिस्ट भी जो है हर साल डीयू रिलीज करता है। जैसे कि लैंग्वेजेस के बारे में बात करें तो these are the languages जिनका आप सिलेक्शन कर सकते हैं, और इसके बाद यूनिवर्सिटी आपको बी वन और बी टू की लिस्ट भी देती है। बी वन के अंदर होते हैं आप लोगों के मेन सब्जेक्ट और बी टू के अंदर होते हैं आपके एक्स्ट्रा सब्जेक्ट। तो कहीं पे भी जब आपको यूनिवर्सिटी बोल रहा है कि आपको बी वन के अंदर से दो सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, इन सब्जेक्ट्स के अंदर से अपने वो क्लास ट्वेल्थ के पढ़े हुए सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं जो आपने पढ़े थे क्लास ट्वेल्थ के अंदर, और बी वन और बी टू में से एक सब्जेक्ट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास जैसे कि एक्स्ट्रा सब्जेक्ट के अंदर बात करें तो आपके पास अगर फिजिकल एजुकेशन तो, तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर यूनिवर्सिटी ने जब वो मेंशन करा है तभी आपको सिलेक्ट करना है, है ना। तो जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे बीवॉक हेल्थ केयर मैनेजमेंट के बारे में बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे कॉम्बिनेशन भी यूनिवर्सिटी ने मेंशन करा है, any one language any two subject from B one. तो बी वन की अगर बात होगी तो आपको इसमें से कोई सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं जो अपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं। और जहाँ पे बोला जाता है बी वन और बी टू, तो वहाँ पे आप लोगों को चॉइस होती है कि आप चाहो तो बी वन में से और दूसरा बी टू में से कोई भी एक सब्जेक्ट अपना सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये है Eligibility Criteria. आप लोगों को अगर यहाँ पे समझने में परेशानी हुई है और आपको यहाँ पे अगर कोई चीज समझ में नहीं आई है तो मेक श्योर कि आप कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन कर देना, मैं आप लोगों को डिटेल के अंदर सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा और एक एक चीज आप लोगों को कॉन्सेप्ट इस वीडियो का जो है क्लियर हो जाएगा। और एडमिशन सपोर्ट के लिए आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं Higher Education की, जिसमें हम आप लोगों को CUET की कंप्लीट प्रिपरेशन करवा रहे हैं, delhi university की प्रॉपर काउंसलिंग आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें आप लोगों को स्पेशल कूपन मिलता है, टिल दी एंट्रेंस एग्जाम आप लोगों को सपोर्ट मिलता है, टिल दी एडमिशन आप लोगों को काउंसलिंग प्रोवाइड करते हैं और हेल्प करते हैं एडमिशन लेने के लिए, ताकि आप लोगों को अपने ड्रीम कॉलेज में एडमिशन लेने में कोई भी दिक्कत ना हो। डीयू का सीएसएस का काउंसलिंग पोर्टल आप लोगों को language, domain, general test, complete courses की प्रिपरेशन हमारे इस कोर्स में करवाई जा रही है। तो मेक श्योर कि अगर आप डीयू में एडमिशन के लिए अप्लाई करें तो एक बार Higher Education की Application डाउनलोड करके कोर्स को चेकआउट जरूर कर ले। मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में एडमिशन सपोर्ट का भी फॉर्म दे रखा है, जहां से आप अपने कोर्स में एडमिशन लेने के लिए अपने से हेल्प ले सकते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी जो है क्वेरी भी हमसे पूछ सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के बारे में बात करें तो अठासी पीजी कोर्सेज Delhi University आपको ऑफर करता है, जिसके अंदर भी आप लोगों को एडमिशन CUET पीजी के स्कोर के बेसिस पे ही मिलेगा। तो आप अगर यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं तो मेक श्योर कि आप एक बार जाके, अ, CUET की वेबसाइट को अच्छे से गो थ्रू कर ले, जो कि मैं भी आपको करके दिखाऊंगा, और जिस भी कोर्स में आप अप्लाई करना चाह रहे हैं CUET के स्कोर के बेसिस पे ही एडमिशन आप यहाँ पे ले पाएंगे। Fees structure के बारे में बात करें डीयू के, तो हर एक कॉलेज और हर एक कोर्स का जो है Fees structure अलग अलग हो सकता है, based on the facilities and the infrastructure. हर एक डीयू के कॉलेज की जो है Fees है अलग अलग रखी जाती है। जैसे कि अगर मैं बात करूं बीएमएस कोर्सेज के बारे में, जो कि प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, उनकी Fees आप लोग लाई करते हैं twenty five to thirty thousand per annum के बीच में। कुछ कोर्सेज ऐसे हैं बीए कोर्सेज जो कि फोर्टी एट थाउजेंड से स्टार्ट होते हैं, ट्वेंटी वन थाउजेंड तक जो है कॉलेजेस की Fees जाती है। B.Com की Fees के बारे में बात करें तो आठ हजार से स्टार्ट होती है और तीस हजार तक जो है हर एक कॉलेज की Fees यहाँ पे अलग अलग हो सकती है। तो आप ये नहीं बोलेंगे मैं B.Com किसी एक डीयू के कॉलेज से कर रहा हूँ, वहाँ पे इतनी Fees है तो वही सेम Fees भी दूसरे कॉलेज में होगी, ऐसा नहीं होता। हर एक कॉलेज की हर एक कोर्स की अलग अलग Fees यहाँ पे हो सकती है। ड्यू बीएससी कोर्सेज की Fees के बारे में बात करें तो आठ हजार से लेकर पचास हजार के बीच में डीयू के कॉलेजेस की Fees हो सकती है। एलएम के बारे में बात करें तो तेरह हजार सात सौ तीस जो है कॉलेज की Fees यहाँ पे चली जाती है। अब हॉस्टल फैसिलिटीज के बारे में बात करें तो डीयू के बड़े बड़े कैंपस है जिनके अंदर इन कैंपस हॉस्टल फैसिलिटीज आप लोगों को देखने को मिल जाती है, लेकिन साउथ कैंपस के अंदर कुछ ऐसे कॉलेजेस हैं जिनके अंदर आप लोगों को हॉस्टल फैसिलिटीज नहीं मिल पाती और हॉस्टल फैसिलिटीज के लिए भी कुछ ईयरली वगैरह जो है टर्म्स होते हैं। कहीं कहीं पे आपको फर्स्ट ईयर के लिए सिर्फ हॉस्टल मिल पाता है, तो ऐसी ऐसी कंडीशन भी डीयू के अंदर कॉलेजेस में आपको देखने को मिलती है। लेकिन जिन कॉलेजेस के अंदर हॉस्टल रहता है वहां पे स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा बेनिफिट मिल जाता है और जहां पे नहीं होता वहां पे स्टूडेंट्स के पास अपना पीजी के लिए ऑप्शन अवेलेबल होता है। बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट की जो है प्लेसमेंट्स, जिसको लेके स्टूडेंट बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। तो Delhi University की प्लेसमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ना डिपेंड करेगा किस कोर्स में आपने एडमिशन लिया है। डीयू में एडमिशन लेने का मतलब ये नहीं कि आपका हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट हो जाएगा, लेकिन प्लेसमेंट होती है तो बहुत ही बेहतरीन होती है। जैसे कि एलएसआर कॉलेज के बारे में बात करें तो एलएसआर में स्टूडेंट को 49 लाख पर एनम का सैलरी पैकेज स्टूडेंट को मिला है। ये जो कॉलेज है वो गर्ल्स कॉलेज है। अगर हम बात करें एसआरसीसी के बारे में तो एसआरसीसी के अंदर भी स्टूडेंट को 29 लाख तक का जो है सैलरी पैकेज स्टूडेंट्स को ओवरऑल मिला हुआ है। एंड एलएसआर के अंदर आप लोगों को एवरेज पैकेज के बारे में बात करें तो 15 लाख पर एनम जो है एक एवरेज पैकेज एलएसआर कॉलेज के अंदर जा रहा है। इसके अलावा एसआरसीसी के अंदर 35 लाख per annum and 12 lakh per annum जो है आप लोगों का एवरेज सैलरी पैकेज जो है स्टूडेंट्स को जा रहा है। हाईएस्ट में 35 लाख पर एनम तक स्टूडेंट को एडमिशन मिला है। इसके अलावा जो स्टाइपेंड है वो भी बहुत अच्छा मिल रहा है एसआरसीसी के इंटर्नशिप्स के अंदर 88,000 पर मंथ से लेके 3,67,000 पर मंथ तक का जो है स्टाइपेंड स्टूडेंट्स को देखने को मिला है। वहीं हम बात करें median UG and PG courses के बारे में तो यूजी के जो मीडियम सैलरी पैकेज जा रहा है स्टूडेंट्स के अंदर वो जा रहा है 5.5 लाख पर एनम का एंड 16 एलपीए जा रहा है पीजी कोर्सेज का। जब हम पीजी कोर्सेज की फाइनल प्लेसमेंट्स के बारे में बात करें तो 6500 स्टूडेंट्स में से 1253 स्टूडेंट्स को जो है प्लेसमेंट्स यहाँ पे स्टूडेंट्स को मिल रही है। और कह सकते हैं कि प्लेसमेंट्स के बारे में बात करें, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि सभी को प्लेसमेंट नहीं मिलती है, ये डिपेंड करता है किस कोर्स में आपने एडमिशन लिया है। ये जो कोर्सेज है जिनके अंदर स्टूडेंट्स को प्लेसमेंट मिली है ये मोस्टली आप लोगों को B M S, B com honours देखने को मिलेगा, एमसीए देखने को मिलेगा, एमकॉम देखने को मिलेगा। बाकी बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स के अंदर भी काफी अच्छी प्लेसमेंट जो है स्टूडेंट्स को देखने को मिलती है। बाकी जो ग्रेजुएशन बेस्ड कोर्सेज है, ह्यूमैनिटीज कोर्सेज हैं, उनके अंदर इतनी जो है हाईएस्ट सैलरी पैकेज आपको देखने को नहीं मिल रही मिलेगी और इवन वहाँ पे प्लेसमेंट रेट्स जो रेशियो भी जो है काफी कम रहता है। तो जिस भी कोर्स में आप एडमिशन ले रहे हो मेक श्योर कि आप अच्छे से उसकी रिसर्च जरूर कर ले ताकि आप लोगों को इन फ्यूचर प्लेसमेंट भी अच्छी मिले और आरओआई भी अच्छी मिले। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगी होगी। वीडियो यूजफुल लगी तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.